So hey guys welcome back with another video. So friends इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Class 9th के लेसन नंबर थ्री जो है कि पॉलिनोमियल्स। इसमें हम करेंगे Practice Set 3.1। तो Practice Set 3.1 करने से पहले हम कुछ बेसिक करेंगे, लेकिन दोस्तों वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसको बिना स्किप किए देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, और आपने अगर इसे सब्सक्राइब किया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो फ्रेंड्स बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स अब हम आ गए अपने बेसिक पार्ट पे। तो हम सबसे पहले अपना बेसिक क्लियर कर लेते हैं। पता है आपको बेसिक आ गया तो एक्सरसाइज तो इजी होना ही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सबसे पहली चीज लेसन की कि भाई ये पॉलिनोमियल क्या है। मतलब आप पॉलिनोमियल पढ़ने जा रहे हो तो पता तो होना चाहिए ना पॉलिनोमियल क्या होता है। So what is polynomials, okay. तो यहाँ बोला है in an in an algebraic expression the power of the variable are whole numbers, then that algebraic expression is known is known as polynomials, okay. तो कोई भी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन हो, जैसे अब तक आपने पढ़ा है सेवेंथ एट्थ में, ठीक है, कि अ, मान लो कोई भी x square plus two x plus five something कुछ भी जिसमें वेरिएबल यूज हुआ हो, बराबर ना। तो यहाँ पे देखो एम एन एम मतलब दो वेरिएबल यहाँ पे यूज हुआ है, ठीक है। तो इन वेरिएबल का पावर होल नंबर हो। अब होल नंबर क्या होता है, वो जीरो से लेकर के कहाँ तक के होता है, इन्फिनिटी तक। तो यहाँ पे देखो इसका पावर टू है, इसका पावर थ्री है, इसका इस वेरिएबल का पावर फाइव है, ठीक है। तो ये जो है ये क्या हुआ, पॉलिनोमियल है। नहीं है मान लो अगर सपोज करो कि कुछ ऐसा हो जाए, आ, मान लो कोई one upon, one upon Y हो जाए और प्लस वाई स्क्वायर हो जाए, ऐसा कुछ। तो यहाँ पे इस वाई का अगर बात करें, इस वाई का पावर कितना है, तो ये इनवर्स है, यानी कि इसका y का जो पावर है वो निगेटिव है, ठीक है, निगेटिव जो कि होल नंबर नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में वो जो होगा वो पॉलिनोमियल नहीं होगा और ये पॉलिनोमियल है, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन आपके में है, देखो ये बता रहा हूँ ना, साथ में आप क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हो अगर देखा जाए तो, पहला या जो, जो भी होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बोलता है degree of polynomial in one variable, more than one variable, ठीक है, सॉरी क्या है, the highest power of the variable is is called the degree of the polynomial. मतलब कि जो इसमें से अब अगर बोला जाए इस पॉलिनोमियल का डिग्री कितना है, ठीक है, तो भाई यहाँ पे इसका पावर टू है, इसका एन का पावर थ्री है, इसका पावर फाइव है, ठीक है। अब अरेंजमेंट ये उल्टा पुल्टा है, डजेंट मैटर, लेकिन यहाँ पे ये जो वेरिएबल है इसकी सबसे बड़ी पावर फाइव है, तो इस पूरे पॉलिनोमियल की जो डिग्री होगी वो हो जाएगी फाइव, ठीक है। बहुत सिंपल है। अब इसके अरेंजमेंट के बारे में भी आगे आप सीखोगे। <coughs> In more than one variable, मान लो ज्यादा हो, जैसे कि यहाँ पे देखो दो दो वेरिएबल का बना हो, ठीक है, यहाँ पे एक एक वेरिएबल, दो वेरिएबल पर अलग अलग टर्म में है, ठीक है, पर यहाँ पे क्या है कि दो वेरिएबल्स एक साथ में है, ऐसे कंडीशन में the highest sum of the powers of the variable in each term of the polynomial is the degree of the polynomial. मतलब कि ये जो पॉलिनोमियल है इसमें जितने टर्म हैं उनके वेरिएबल के सम, सम की अगर बात करें, अब यहाँ पे देखो ना ध्यान से, अगर ये टर्म की बात करो या ये टर्म की बात करो या ये टर्म की बात करो, अगर इस टर्म की बात करो तो इस टर्म का पावर क्या है, जैसे यहाँ पे इस टर्म का पावर फाइव था, इस टर्म का पावर थ्री, इस टर्म का पावर टू, तो इसका पावर फाइव था सबसे ज्यादा, तो वही डिग्री हो गया। तो यहाँ पे जिसका ज्यादा रहेगा वही डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अगर बात करें थ्री प्लस सिक्स तो ये दोनों मिलके नाइन हो रहा है, देखो three plus six nine, two plus three, यहाँ पे टू प्लस थ्री देखा जाए तो ये फाइव हो रहा है, यहाँ पे तो कुछ नहीं है वन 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 यानी वन प्लस वन तो यहाँ पे टू है, तो सबसे ज्यादा ये नाइन है, तो इसकी डिग्री कितनी होगी, डिग्री ऑफ पॉलिनोमियल इस पॉलिनोमियल का नाइन। तो देखो बहुत सिंपल है, आपने क्या क्या सीखा कि भाई पॉलिनोमियल्स क्या होते हैं। अब आपको क्वेश्चन अगर पूछा कि उसमें से बताओ कौन से पॉलिनोमियल्स हैं कौन से नहीं, तो आप बता लोगे। अगर आपको उसने डिग्री पूछा कि write the degree of the polynomial, तो चाहे ऐसा रहे पॉलिनोमियल या ऐसा रहे, मतलब ऐसा रहे या ऐसा रहे, आप उसे फटाफट कर लोगे। तो अब बिना देरी के अब चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पर। तो फ्रेंड्स अब हम आ गए हैं यहाँ पे समझना है हमें लीनियर पॉलिनोमियल, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल और क्यूबिक पॉलिनोमियल क्या होता है। देखो आपके में चार्ट अलग दिया है, मैंने अलग बनाया है, बस आपको समझना ही तो है, चाहे वैसे समझो या ऐसे। तो यहाँ पे आपको समझना है लीनियर और क्वाड्रेटिक क्यूबिक क्या होता है। तो समझो यहाँ पे लीनियर पॉलिनोमियल्स जैसे कि जिसमें यहाँ पे x जैसे three x minus one, quadratic में पावर टू हो जाए यानी कि डिग्री टू हो जाए उस पॉलिनोमियल की, और क्यूबिक में उस पॉलिनोमियल की डिग्री थ्री हो और उससे ज्यादा हो तो वो अलग होगा, ठीक है। तो समझो यहाँ पे आपको तीन समझने हैं, ठीक है। अब इसकी डिग्री देखो वन है, इसकी डिग्री टू, उसकी डिग्री थ्री, तो वन डिग्री वाले को लीनियर, टू डिग्री वाले को क्वाड्रेटिक और थ्री डिग्री वाले को क्यूबिक बोलेंगे। अब यहाँ पे इसका स्टैंडर्ड फॉर्म कैसा होता है कि ए एक्स प्लस बी, देखो ए एक्स प्लस बी और A x square B x plus C, यहाँ पे A x cube B x square और सी एक्स प्लस डी। अब समझो, अब यहाँ पे एक चीज है इन सब में, ये जो ए और बी है, जैसे ए बी सी, ठीक है, सी तो कांस्टेंट है, यहाँ पे बी कांस्टेंट है, और यहाँ पे ए बी सी तीन, ये सारे क्या है, ये कोएफिशिएंट है, ठीक है, जिसमें से ए कभी भी जीरो के बराबर नहीं होगा। समझो क्यों, अब अगर ए अगर जीरो के बराबर हो जाए, जरा सोचो, तो ये पूरा मतलब ए A मल्टीप्लाई एक्स है प्लस बी है, ठीक है। अब ए जीरो के बराबर हो जाए, so zero into x plus b बोले तो क्या होने वाला है, जीरो इंटू एक्स बोले तो जीरो प्लस बी, यानी इसमें तो सिर्फ बी बचेगा, तो सिर्फ बी बचेगा तो ये लीनियर नहीं रह जाएगा, और बी बचेगा बोले तो सिर्फ वन बचेगा, वन बचेगा, वन वन तो कांस्टेंट हो जाएगा, वो भी पॉलिनोमियल है पर वो लीनियर नहीं है। मतलब कहने का मतलब कोई भी नंबर जैसे कि इस फाइव हो, ये पॉलिनोमियल है क्योंकि इसकी डिग्री जीरो होती है। कैसे? अभी भाई इस फाइव को आप क्या लिख सकते हो, फाइव मल्टीप्लाई बाय अगर वेरिएबल एक्स कर दो तो एक्स आप खुद से नहीं, एक्स पर पावर जीरो कर दो, अब वो क्या होता है भाई, फाइव इंटू एक्स पर पावर जीरो, तो समथिंग पावर जीरो वो हमेशा वन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव, यानी कि ये जो कांस्टेंट पॉलिनोमियल है इसका अगर आपको कोई मतलब इस पॉलिनोमियल का अगर आपको कोई पूछता है डिग्री तो आप बोलोगे क्या, जीरो, ठीक है, क्योंकि वो जो है कांस्टेंट पॉलिनोमियल है। इसी तरह ए बराबर नहीं हो सकता जीरो के। अब समझो, अब ये जो है ये ए एक्स बी और ये, ये सारी चीजें ना स्टैंडर्ड फॉर्म, ये स्टैंडर्ड फॉर्म है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए क्या करना पड़ता है, सबसे बड़ी पावर को पहले लिखते हैं। मतलब आपको क्या करना है ना, वेरिएबल के पावर को डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख दो, यानी ये जो है ये स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है। अगर आपको इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो आपको इस तरह, जैसे देखो ये थ्री पावर टू पावर वन, फिर कुछ भी नहीं, कांस्टेंट यानी जीरो पावर वाला, ठीक है, ऐसे लिखना है। तो अगर यहाँ पे आप इसे करोगे तो ये क्या हो जाएगा, एक्स पर पावर फोर सबसे पहले, ठीक है, फिर उससे छोटा है जो वो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, उसके बाद में ये एक्स देखो प्लस में है, प्लस एक्स और उसके बाद प्लस फाइव, ठीक है। तो ये आपका हो गया स्टैंडर्ड फॉर्म, ओके। अब इंडेक्स फॉर्म क्या चीज है, अब यहाँ पे चीज समझने वाली है कि यहाँ पे जो आपका होता है ना कि इंडेक्स फॉर्म, आपको क्या करना है, यहाँ पे देखो जो इंडेक्स फॉर्म है जैसे कि फोर टू वन फाइव बराबर ना, तो यहाँ पे आपको इंडेक्स फॉर्म में करने के लिए ना आपको सबसे पहला क्या करना पड़ता है ना कि आपको वहां पे जो मिसिंग टर्म है उसे भी लिखना पड़ता है। समझो मिसिंग टर्म क्या है, जैसे यहाँ पे जरा समझो, अ, एक्स पर पावर फोर है और फिर, फिर सोचो पावर फोर है, थ्री वाला नहीं है, तो यहाँ पे आपको प्लस में जीरो एक्स पर पावर थ्री कर देंगे, तो जीरो इंटू मल्टीप्लाई जीरो तो नथिंग, कोई टेंशन नहीं है, ऐसा हम कर सकते हैं। तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर और प्लस एक्स प्लस फाइव, ठीक है। तो अब ये जो है ये इंडेक्स फॉर्म में हो गया, समझे। अब इंडेक्स फॉर्म में होने का मतलब है क्या कि ये देखो पावर्स के फॉर्म में हो गया, मतलब जो मिसिंग टर्म थे उनको लिख दिया हमने इंडेक्स फॉर्म में। अब इनका ही हम कोएफिशिएंट फॉर्म बना सकते हैं, मतलब इंडेक्स फॉर्म में हमने मिसिंग लिख दिया। अब इंडेक्स फॉर्म में जो दिया रहेगा, मतलब कोएफिशिएंट फॉर्म में जो दिया रहेगा उसे इंडेक्स फॉर्म में बनाना रहेगा, और इंडेक्स फॉर्म को कोएफिशिएंट फॉर्म में ऐसे लिखने को आ सकता है। तो अभी अगर मान लो कि इसका हमें कोएफिशिएंट फॉर्म लिखना है, तो देखो बहुत सिंपल है, बहुत ज्यादा। <clears throat> कोई भी पॉलिनोमियल ऐसे दिया है और उसने बोला कोएफिशिएंट फॉर्म लिखो, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले उसको इंडेक्स फॉर्म में कर दोगे, यानी कि उसके मिसिंग टर्म उसमें पुट कर दोगे। अब कोएफिशिएंट फॉर्म जस्ट सारे पावर्स का लिख दो। इसका देखो x पर x पावर फोर है ना, इसका कोएफिशिएंट कितना है, वन है, कॉमा, तो वन लिख दिया। ओके, इसका उसके बाद जीरो एंड उसके बाद माइनस थ्री एंड उसके बाद वन एंड उसके बाद फाइव, ठीक है, और ये सारे प्लस माइनस हो गया, ठीक है। <clears throat> इतना कर दिए। सेम चीज जब भी आपको ऐसा देगा, बोलेगा कोएफिशिएंट फॉर्म में लिखो, या फिर जब ऐसे कोएफिशिएंट फॉर्म यानी ये दे के रखेगा, ये सेम दिया रहेगा और बोलेगा लिखो इंडेक्स फॉर्म, तो आप गलती कर देते हो। तो कुछ नहीं करना है, इसके साथ कोई भी वेरिएबल ले लो। सपोज करो इसके साथ मैं एक्स ना लूं, मैं वाई ले लेता हूं या मैं एम ले लेता हूं, चलो एम ले लेता हूं। तो सबसे पहले फाइव है ना, तो इसको मैं क्या करता हूं कि फाइव लिखता हूं और फिर प्लस, उसके बाद देखो ये वन है, वन, तो वन कोएफिशिएंट में नहीं लिखते, तो उसके लिए मैं सिर्फ लिख दूंगा एम वन टाइम। उसके बाद माइनस थ्री, माइनस थ्री है तो यहाँ पे वन पावर लिख दिया, अब दूसरा पावर, ठीक है, सो यहाँ पे माइनस में थ्री एम स्क्वायर, अब ये तो प्लस एम था यानी प्लस वन यानी प्लस एम, बराबर ना। एंड जीरो, जीरो को आप अगर यहाँ पे नहीं भी लिखते हो, अगर आप ऐसे लिख देते हो कि भैया जीरो प्लस का zero m cube, okay, and उसके बाद वन है तो यहाँ पे एम पर पावर फोर, देखो सेम चीज है, देखो सेम टू सेम, ठीक है, बस वेरिएबल चेंज है। लेकिन अगर आप इसको रिटर्न ऐसे लिख देते हो कि एम पर पावर फोर और उसके बाद में ये आप नहीं भी लिखते हो, मतलब उसके बाद में minus three m square plus m plus five, तो देखो ये इसकी तरह हो गया, देखो ध्यान से। और ऐसे ही करना है, बहुत सिंपल है। जब आपको इंडेक्स फॉर्म में दिया रहेगा, मतलब ऐसे दिया रहेगा, तो आपको बोलेगा कोएफिशिएंट फॉर्म में लिखो, फिर जब कोएफिशिएंट फॉर्म में दिया रहेगा बोलेगा इंडेक्स फॉर्म में लिखो। तो एकदम सिंपल है, बहुत मजेदार है। यहाँ पे होता है हमारा खत्म बेसिक पार्ट, और अब हम चलते हैं अपने एक्सरसाइज की तरफ। तो फ्रेंड्स अब हम आ गए अपने Practice set 3.1 पे। जो पहला क्वेश्चन है वो देखते हैं। State whether the given algebraic expressions are polynomial and justify. अब देखो फिर से वही बात मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि ऐसे क्वेश्चन आपको पूछ सकता है क्या, कि आपको ये पता करना है कि ये पॉलिनोमियल है कि नहीं, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया था, याद करो कि पॉलिनोमियल है ठीक है। तो वो क्या है कि मतलब वेरिएबल का पावर कितना होना चाहिए, होल नंबर, ठीक है। होल नंबर यानी जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, उससे कम हुआ तो पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे <clears throat> क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की अगर बात करें, यहाँ पे y पर पावर वन तो है, बट इस y का क्या, इस y को ध्यान से देखो, ये इनवर्स है यानी y का उल्टा है, यानी इस पर पावर जो है माइनस वन है, यहाँ पे माइनस वन पावर है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या बोलोगे कि भैया ये नो, बराबर ना, नो ये पॉलिनोमियल नहीं है। क्यों नहीं है? बिकॉज इन द टर्म ये जो वन अपॉन वाई है, इसमें जो पावर है इसका in the term of the ये जो पावर है वो कितना है, वो निगेटिव है, माइनस वन। यानी इसे अगर ऐसे सही तरीके से लिखोगे तो ये y प्लस y पर पावर माइनस वन, इसको अगर ऐसे करके लिखोगे तो ऐसा हो जाएगा, बराबर ना। तो भैया in the term of one upon y the power of the variable is negative one, यानी माइनस वन। ओके, देन यहाँ पे भी देखो सेम सिचुएशन। अब ये अंडर रूट है, अंडर रूट का मतलब भी वही होता है। अंडर रूट का मतलब देखो क्या होता है, यहाँ पे अगर टू माइनस, अब ये फाइव है, अब इसका अगर रूट की अगर बात करें तो आपने एट्थ में ही पढ़ा है इंडेक्स वाले में। सो रूट का यानी पावर कितना होता है, रूट का पावर होता है वन अपॉइंट टू, जो कि जीरो से कम है, नहीं जीरो से ज्यादा है, जीरो से ज्यादा है, हाफ है, बराबर ना, हाफ पर होल नंबर नहीं है, क्योंकि जीरो वन टू थ्री ऐसा होना चाहिए, हाफ है भाई। हाँ, तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे ये भी नो है। क्यों नो है? Because in the term five root x power of the variable वो कितना है, वन अपॉइंट टू, बराबर ना। तो ये हो गया आपका आंसर, मतलब जस्टिफाई, मैं आपको शॉर्टकट बता रहा हूँ बट आप कर लेना, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे भैया है, क्यों? क्योंकि x पर पावर टू, x पर पावर वन, बराबर ना, और यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसका पावर जीरो होगा, ठीक है। तो ऐसे कंडीशन में है, क्योंकि अब यहाँ पे रीजन भी आप देख सकते हो कि because the in because the power of the variables are whole number, are in whole number, ऐसा लिख सकते हो। अब देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पर टू पर पावर माइनस टू एम पर पावर माइनस टू और यहाँ पे सेवन पर पावर वन है, बट यहाँ पे इसे भी हम नो बोलेंगे क्योंकि इसका इसमें जो है वेरिएबल निगेटिव हो गया, because in the term of two, two m power minus two power is minus two, और जब वो होल नंबर नहीं है, पावर इज माइनस टू या power is not whole number, तो हो गया ना भाई, वो नहीं है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे बोलेंगे यस, टेन है ना, एक कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, मैंने आपको बताया था, क्योंकि टेन अगर इसको हम मल्टीप्लाई x पर पावर जीरो से करते हैं, बराबर ना, तो ऐसे कंडीशन में ये क्या हो जाएगा, ten multiply one that is ten, बराबर ना। तो यहाँ पे जीरो है, तो भैया ये है because power of the variable is होल नंबर, बराबर ना। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, और अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। सो फ्रेंड्स, अब हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर टू पे। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू देखो क्या दिया हुआ है, write the coefficient form of M Q in each of the given polynomial. जितने भी पॉलिनोमियल दिए ना उसमें आपको क्या करना है, एम क्यू का कोएफिशिएंट लिखना है। तो भाई देखो यहाँ पे एम क्यू का कोएफिशिएंट, एम क्यू कितनी बार है, एक बार है भाई, कोएफिशिएंट कितना होगा यहाँ पे वन, ठीक है। यहाँ पे एम क्यू, एम क्यू वाला टर्म ये नहीं है, ये नहीं है, ये है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका एम क्यू का कोएफिशिएंट फॉर्म क्या होगा, रूट थ्री, बट वो माइनस में है, सो माइनस रूट थ्री। यहाँ पे देखो क्या होगा, जरा ध्यान से देखना, हाँ यहाँ पे एम क्यू ये है, एम स्क्वायर ये एम है, तो इसका हम लिखेंगे तो एम क्यू का ये कितना होगा, माइनस टू अपॉन थ्री, ठीक है। सो यहाँ पे ये क्वेश्चन हो गया। अब क्वेश्चन नंबर थ्री करते हैं। वो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, write the polynomial in x using the given information. यानी कि अब आपको क्या करना है, ये जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन दिया है इसका इस्तेमाल करके एक्स का, एक्स का यूज करके इस इंफॉर्मेशन का इस्तेमाल करके आपको पॉलिनोमियल लिखना है। तो यहाँ पे बोलता है मोनोमियल विथ डिग्री सेवन, मतलब इसमें एक टर्म होगा। तो यहाँ पे कुछ नहीं, एक्स पर पावर सेवन लिख दो, एक्स तो उसने दिया ही है, बस पावर सेवन ही तो लगाना है। ओके, सेकंड में देखो आपको क्या करना है, बाइनोमियल विथ डिग्री थर्टी फाइव, यानी इसमें दो होनी चाहिए, यानी एक्स पर पावर थर्टी फाइव कर दो और प्लस कुछ भी कर दो, फाइव सिक्स सेवन एट कुछ भी, तो दो टर्म हो गए ना, बाइनोमियल हो गया। ओके, अब यहाँ पे देखो क्या बोला है, ट्राइनोमियल विथ डिग्री एट, यानी एक्स पर पावर एट कर दो प्लस एक्स पर पावर फाइव कर दो प्लस नाइन कर दो, कुछ भी कर दो, सो ऑन, मतलब कुछ भी कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे तीन टर्म होने चाहिए, तो ये तीन टर्म हो गए। तो देखो बहुत सिंपल था, कितना आसान था, ठीक है, हो गया। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सो फ्रेंड्स, अब हम आ गए अपने क्वेश्चन नंबर फोर पे। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर देखो क्या दिया है, write the degree of the given polynomial, यानी जो पॉलिनोमियल दिए हुए हैं इनकी डिग्री लिखो। तो भैया इनकी डिग्री क्या क्या होगी, इसकी डिग्री देखो क्या होगी, ये एक नंबर है, ठीक है, जो रूट में दिया हुआ है, ठीक है। तो कोई भी कांस्टेंट नंबर की डिग्री कितनी होती है मैंने आपको बताई जीरो, क्योंकि उसमें x अगर हम वेरिएबल पुट करेंगे तो उसका पावर जीरो देना पड़ेगा। तो वहाँ पे, आ, root five multiply x power zero करेंगे, so root five multiply power zero का हो जाएगा वन, सो वो आएगा रूट फाइव। तो ये कांस्टेंट पॉलिनोमियल है, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो, इसका पावर ऑलरेडी दे के रखा है जीरो, इसका पावर कितना दे के रखा है डिग्री टू, इसका देखो सबसे बड़ा पावर कितना है टेन है, तो इसकी डिग्री कितनी होगी टेन, ठीक है, समझो। अब यहाँ पे इसकी डिग्री कितनी है, यहाँ पे वेरिएबल p है, इसका डिग्री कितना है वन है, ठीक है। यहाँ पे देखो इसकी सबसे बड़ी डिग्री कितनी है फाइव, तो यहाँ पे इसका डिग्री कितना होगा फाइव, ठीक है। इस वेरिएबल इसमें जितने भी टर्म है उन सबके पावर्स फाइव सबसे बड़ा है, तो वो उसकी डिग्री होगी। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो यहाँ पे देखो one one one, so one plus one plus one, तो ये कितना हो जाएगा थ्री, और ये थ्री है, यहाँ पे टू, यहाँ पे वन, अ, जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे ये थ्री, ये इसका डिग्री होगा, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे भी ये चीज बहुत सारे बच्चे इसमें रॉन्ग कर देते हैं।
ऐड करो भाई यहाँ पे, यहाँ पे देखो थ्री प्लस सेवन, इसका इस टर्म का कितना हुआ टेन, इस टर्म का फाइव और वन सिक्स, इस टर्म का कितना हो गया वन और वन टू, तो सबसे बड़ा कौन, सबसे बड़ा टेन, बराबर ना। तो यहाँ पे इसका जो है डिग्री कितना होगा, इसका जो आपका डिग्री होगा वो कितना होगा, टेन होगा, ठीक है, लास्ट वाले का, ठीक है। देखो बहुत आसान था। अब यहाँ पे समझो क्वेश्चन नंबर फोर हो गया आपका, क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं, ठीक है। Classify the following polynomials as linear, quadratic and cubic polynomial. ये जो पॉलिनोमियल दिए हैं इन्हें आप क्लासीफाई करो कि वो लीनियर है, क्वाड्रेटिक है, क्यूबिक है, ठीक है। तो आपका मन आप उसके नीचे ही लिख दो, या फिर आप क्या करो लीनियर क्यूब, लीनियर क्वाड्रेटिक और क्यूबिक का कॉलम बना लो और इनको उसमें उसमें लिख दो, ऐसे भी कर सकते हो, या फिर मेरी तरह ही कर दो, डायरेक्ट लिख दो भैया पहचानो और उसके नीचे लिख दो। तो यहाँ पे देखो x के आ, इसमें जो है इस पॉलिनोमियल की डिग्री कितनी है सबसे बड़ी, तो ये वन है, ये टू है, टू है, जिसकी डिग्री टू होती है वो क्या होता है, वो होता है क्वाड्रेटिक, राइट। अब इसकी डिग्री कितनी है, वन, वन डिग्री वाले को हमने क्या बताया था बेसिक में, लीनियर, तो यहाँ पे हम कहेंगे कि ये है भाई लीनियर, ठीक है, ये लीनियर है। और ये यहाँ पे ध्यान से देखो ये क्या है, यहाँ पर y का जो वेरिएबल का है पावर वन है, यानी इसकी डिग्री कितनी है, वन है, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका, ये भी आपका लीनियर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो सबसे मस्त, यहाँ पे देखो आपको क्या समझ में आ रहा है, m पर पावर यहाँ टू है, वन है, यहाँ जीरो है, और यहाँ पे क्या है, थ्री है। सबसे बड़ा पावर कितना है, थ्री है, यानी इस पॉलिनोमियल की डिग्री कितनी हुई, थ्री। थ्री डिग्री वाले पॉलिनोमियल को क्या बोलेंगे भाई, क्यूबिक बोलेंगे, ठीक है, क्यूबिक। एक सेकंड ज्यादा दूर हो गया, तो ये आपका हो गया। अब देखो यहाँ पे ये a पर पावर टू है भाई, पावर टू यानी डिग्री टू बोले तो क्या होगा, क्वाड्रेटिक, ओके क्वाड्रेटिक। यहाँ पे ध्यान से देखो पावर थ्री यानी डिग्री थ्री बोले तो ये क्या हो गया आपका, क्यूबिक पॉलिनोमियल। तो बस देखो कितना सिंपल था, बहुत आसान था, बहुत ज्यादा। लेकिन फ्रेंड्स ये एकदम सिंपल चैप्टर है, बहुत आसान है, आपको आगे बहुत मजा आने वाला है। इस वीडियो में हम यहीं तक रुकते हैं। अगर आपको इसके आगे के क्वेश्चन देखने हैं वो आपको मैं बहुत अच्छे से बताऊंगा, बहुत आराम से, क्योंकि इसमें थोड़ा सा है जो बच्चों को खलबली मचाता है और टेंशन में डालता है। बट डोंट वरी, मैं आपके साथ हूँ। आपको कोई भी टेंशन हो आप कमेंट में करना, और ये ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करना, और चैनल पर नए हो तो पता है आपको क्या करना है, सब्सक्राइब नाम का वो लाल बटन है, उसके साथ तोड़ फोड़ कर लो, मारा मारी कर लो, बस वो दब जाना चाहिए, ठीक है, एक नए स्टाइल में दब जाना चाहिए। और अपने मतलब ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ शेयर कर देना। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।